Dream11 grand league जो हर कोई जीतना चाहता है, पर ऐसा होता है नहीं, क्योंकि Dream11 में वही ग्रैंड लीग जीतता है जो 22 प्लेयर में से 11 ऐसे प्लेयर लेता है जो उस मैच में अच्छा स्कोर बनाते हैं, और उसी के साथ-साथ कैप्टन वाइस कैप्टन जो उस मैच में काफ़ी अच्छा स्कोर बनाता है और चलता है, तभी Dream11 में ग्रैंड लीग जीती जा सकती है। आपने देखा होगा हमारे साथ भी यही होता है, हमारा या तो कैप्टन नहीं चलता या तो वाइस कैप्टन नहीं चलता। अगर दोनों अच्छा स्कोर करके जाते हैं तो हमारी टीम में एक दो प्लेयर का मिस हो जाता है, जिससे हमारी परफेक्ट टीम नहीं बन पाती। और यही कारण है हम लोग कभी भी Dream11 में ग्रैंड लीग नहीं जीत पाते हैं, क्योंकि हम कभी 11 परफेक्ट प्लेयर नहीं लेते और हम हार जाते हैं। बात यही आती है ज़्यादातर केसों में, आपने भी देखा होगा और मेरे साथ भी पहले यही होता था जब मैं Dream11 में ग्रैंड लीग नहीं बनाना जानता था। अब इससे हमें ये तो पता लग गया है कि हमें Dream11 grand league team कैसे बनाएं ये आना चाहिए, और उसी के साथ साथ जो सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है 11 परफेक्ट प्लेयर लेकर Dream11 में ग्रैंड लीग कैसे जीती जाए। लेकिन इससे पहले हमें ये समझना होगा किस मैच में हमें ग्रैंड लीग खेलनी है और किस मैच में हमें ग्रैंड लीग नहीं खेलनी है, क्योंकि मैंने बहुत सारे लोगों को देखा है जो फालतू मैचों के अंदर जाकर ग्रैंड लीग ज्वाइन कर लेते हैं और वो हार जाते हैं, क्योंकि ये एक महत्वपूर्ण चीज़ है। जब आपको यही नहीं पता होगा किस वाले मैच के अंदर हमें ग्रैंड लीग खेलनी चाहिए तो आप हारोगे। अब आपको ये जानने के लिए सबसे पहले आपको देखना होगा जिस भी मैच में आप ग्रैंड लीग लगा रहे हो ना, आपको क्रिएट टीम पर क्लिक करना है और उस मैच में जो प्लेयर खेल रहे हैं उस उन वाले प्लेयर के बारे में देखना है। आपको पता होता है उन सारे प्लेयर के बारे में तब तो आपको खेलना अच्छा है। अगर आप नहीं जानते उन प्लेयर के बारे में तो भाई तुक्का एक दो बार लगता है, लेकिन हमें Dream11 में 11 प्लेयर लेने होते हैं और कैप्टन वाइस कैप्टन, तो आपका तुक्का या तो कैप्टन वाइस कैप्टन में लग जाएगा या फिर 11 प्लेयर में से लग जाएगा। और तुक्का देखिए एक दो बार ही लगता है, तो आपको ये समझ लेना आप ग्रैंड लीग कभी जीत ही नहीं पाओगे, क्योंकि आपका पूरा तुक्का 11 परफेक्ट प्लेयर और कैप्टन वाइस कैप्टन पे लगना चाहिए, जो कि कभी भी संभव नहीं है। आप Dream11 तो छोड़ो, आप Dream11 के विनिंग जोन में भी नहीं आओगे, यानी आप Dream11 की ग्रैंड लीग तो छोड़ो, आप Dream11 के विनिंग जोन में भी नहीं आओगे और आप बाहर निकल जाओगे। अब आपको इस बात से ये तो समझ आ गया होगा कि आपको वो मैच खेलने हैं जिन मैचों के बारे में आपको पता है कौन सा प्लेयर कैसे खेलता है, तभी आप एक अच्छी ग्रैंड लीग टीम बना पाओगे। अब बात यहाँ पर यह आती है कि हमें मैचेस जो खेलने होते हैं वो सिलेक्टेड मैचेस खेलने होते हैं, ठीक है, जिसमें आपको इतना तो पता हो कौन सा प्लेयर किस तरह खेलता है, ठीक है। ये महत्वपूर्ण चीज़ है जो मैं अभी आपको बता रहा था। अब इसके बाद जो बात आती है हमारी नेक्स्ट, वो आती है जिससे आप एक अच्छी टीम बना पाओगे। और हमेशा टीम बनाने से पहले बैटिंग ऑर्डर ज़रूर आपको देखना है, जिससे आपको ये पता लग जाए जिस प्लेयर को आप अपनी टीम में ले रहे हो वो किस नंबर पर खेलता है। ये सारी जानकारी से आप एक अच्छी टीम बना सकते हो, क्योंकि यार सिंपल सी बात है, जब आपको यही नहीं पता होगा कौन सा प्लेयर पहले नंबर पर खेलेगा या दूसरे पर, तो आप किसी भी प्लेयर को अपने अकॉर्डिंग ले लोगे, यानी तुक्का जिसे बोलते हैं। और तुक्का भाई नहीं चलता ज़्यादा बार, एक दो बार लग जाएगा, लेकिन उसके लिए भी आपको ये पता होना चाहिए बैटिंग ऑर्डर प्लेयर कौन से नंबर पर आएगा, ठीक है। तो ये आपको पता होना चाहिए, जिससे कि आप एक परफेक्ट टीम बना पाओगे और Dream11 में ग्रैंड लीग जीत जाओगे। पर मैं आपको एक शॉर्टकट तरीका बताता हूँ जिससे कि आप Dream11 में ग्रैंड लीग बहुत आसानी से जीत जाओगे। आपको हमारे टेलीग्राम में ज्वाइन होना है। अब टेलीग्राम का चैनल का नाम पता है क्या है हमारे? TechNazar. जो हमारे चैनल का नाम है वही हमारे टेलीग्राम चैनल का नाम है। मैं यहाँ पर फ्री टीम देता हूँ स्मॉल लीग की और यहाँ पर ग्रैंड लीग की, जिससे कि मैंने और मेरे साथ जो जुड़े मेंबर हैं उन्होंने 40 से ज़्यादा बार Dream11 में ग्रैंड लीग जीती है। आप पिन मैसेज पर क्लिक कर कर प्रूफ देख सकते हो। मैंने आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में अपने इस चैनल की लिंक दे रखी है, तो आपको लिंक से ही ज्वाइन करना है। टेलीग्राम का नाम TechNazar है, लिंक से ज्वाइन करना ताकि सही चैनल में आप ज्वाइन हो जाओ। और हमारे नाम से जो भी आपसे पैसे मांगे तो पैसे नहीं देने, क्योंकि TechNazar चैनल हमेशा फ्री टीम देने में विश्वास रखता है, क्योंकि जो चीज़ आप फ्री में जीत सकते हो वो कभी पैसे लगाकर नहीं जीती जा सकती, क्योंकि Dream11 जितना कोई एक दिन का तो काम है नहीं है, इसलिए हम पैसे भी किसी से नहीं लेते। तो कोई भी हमारे नाम से पैसे मांगे तो आपको नहीं देने हैं। अब यहाँ पर हमारी बात आती है Dream11 में ग्रैंड लीग जीतने की। हमारी बात हो रही थी, आपने एक सिलेक्टेड मैच भी ले लिया, आपने बैटिंग ऑर्डर भी देख लिया, अब आप एक परफेक्ट टीम बनाने के लिए रेडी हो और ग्रैंड लीग जीतने के लिए भी, ठीक है। अब आपने बहुत सारे लोगों को देखा होगा जो बोलते हैं कि Dream11 में आपको पिच रिपोर्ट भी देखनी होती है। पिच रिपोर्ट काफ़ी बार करेक्ट नहीं होती है और पिच रिपोर्ट ग्रैंड लीग के अंदर काफ़ी टाइम में वर्क नहीं करती है, आपने ये भी देखा होगा। अब आपको देखिए कॉम्बिनेशन कैसे बनाना होता है, ये यहाँ पर महन बात आती है, ठीक है। जैसे सपोज करो यहाँ पर एक मैच है, Sri Lanka versus Zimbabwe T twenty match है, इसके अंदर मैं जाऊँगा और क्रिएट टीम पर क्लिक करूँगा। अब यहाँ पर बात आती है Dream11 में ग्रैंड लीग की टीम कैसे बनाते हैं ताकि हम Dream11 में करोड़पति बन जाएं।
अब उसके लिए पहले आपको एक सिलेक्टेड मैच लेना होता है जो कि हमने ले लिया है और हमने बैटिंग ऑर्डर भी चेक कर लिया है। अगर आपको बैटिंग ऑर्डर के साथ साथ अगर आप पिच रिपोर्ट भी देखकर टीम बनाओगे तो और अच्छी बेटर टीम आपके लिए बनेगी। पर मैक्सिमम टाइम मैं पिच रिपोर्ट इसलिए नहीं देखता हूं क्योंकि मैक्सिमम टाइम उसका उलट हो जाता है, ठीक है। तो आप अगर आप एक परफेक्ट टीम के आगे बढ़ते हो तो आप पिच रिपोर्ट देखोगे तो और अच्छी बनती है, क्योंकि मैं मैक्सिमम टाइम पिच रिपोर्ट भी देखता हूँ प्लस वो भी बनाता हूँ। तो पिच रिपोर्ट यहाँ पर आपको Dream11 खुद दे देता है। जैसे यहाँ पर देख लीजिए पिच बैलेंस है, यहाँ पर स्पिन बॉलर को मदद मिलती है और एवरेज स्कोर यहाँ पर एक सौ सैंतालीस का बन जाएगा। अब इससे हमें थोड़ी और अच्छी जानकारी मिल जाएगी। अब आपको पता है यहाँ पर बैलेंस पिच और बैलेंस पिच में होता क्या है कि बैट्समैन भी अच्छा करते हैं और बॉलर्स भी अच्छा करते हैं। तो यहाँ पर और जो बॉलर्स हैं उनमें से स्पिन बॉलर जो होते हैं काफ़ी अच्छी सहायता करते हैं, तो मैं स्पिन बॉलर को अपनी टीम के अंदर लूँगा, ठीक है। अब यहाँ पर आपको बैटिंग ऑर्डर मिल जाता है। अब बैटिंग ऑर्डर में से आपको प्लेयर निकालने कैसे हैं, मेन चीज़ ये है, क्योंकि हमें बाईस में से है ना, हमें ग्यारह परफेक्ट प्लेयर लेना है। अब देखिए बाईस प्लेयर होते हैं दोनों टीम के, ग्यारह ग्यारह। अब दोनों जो ग्यारह ग्यारह प्लेयर है ना, ग्यारह ग्यारह में से लास्ट का जो एक प्लेयर होता है दोनों में से पहले वो निकाल दो, क्योंकि वो प्लेयर जब भी खेलता है जब कोई प्लेयर इंजर्ड होता है, और हर एक मैच के अंदर आपने देखा होगा लिमिटेड ही टाइम ऐसा होता है जब कोई प्लेयर इंजर्ड होता है, तो हम इतना रिस्क ले सकते हैं। तो दो प्लेयर हमारे तो यूं ही निकल जाते हैं। अब टोटल जो हमारे प्लेयर बचते हैं वो बचते हैं बीस प्लेयर। अब बीस में से हमें ग्यारह प्लेयर निकालने हैं, यानी कि इसमें से हमें नौ प्लेयर अभी हमें और निकालने हैं, नौ प्लेयर। अब नौ प्लेयर आप कैसे निकालोगे? अब नौ को निकालने के लिए आपको देखना होगा ऑर्डर जो आ रहा है ना, बैटिंग ऑर्डर। बैटिंग ऑर्डर आपने देखा। अब बैटिंग ऑर्डर देखने के बाद आपको देखना है इन प्लेयर का रिकॉर्ड। रिकॉर्ड में देखने, देखना है कि भाई कौन सा प्लेयर की बैटिंग नहीं आ पा रही है, है ना, कौन से प्लेयर की बैटिंग नहीं आ पा रही है और कौन सा प्लेयर यहाँ पर स्कोर करके नहीं दे पा रहा है, यो जिसकी फॉर्म अच्छी नहीं है। तब आप जब देखोगे ना रिकॉर्ड जब देखोगे तो यहाँ वहाँ पर भी आपको करीबन करीब पाँच से छः ऐसे प्लेयर मिल जाएंगे आपको जो जिनकी बैटिंग नहीं आती होगी या फिर उन्हें बॉलिंग नहीं दी जाती होगी या फिर वो अच्छा स्कोर करके नहीं जा रहे हैं, ठीक है। तो पाँच से छः प्लेयर आपको ये मिल जाएंगे। टोटल हमारे पास कितने कितने प्लेयर बचेंगे? टोटल हमारे पास बचेंगे चौदह प्लेयर। अब चौदह प्लेयर की आपको टीम बनानी है। अब चौदह प्लेयर में से आपको सिलेक्ट करना है कौन से प्लेयर को आपको लेना है, कौन से को नहीं लेना। आप जैसे देखिए चौदह में से भी ऐसे प्लेयर बहुत सारे होंगे जो करंट फॉर्म उनकी बहुत ज़बरदस्त होगी, ज़बरदस्त होगी, मैक्सिमम लोग फोकस कर रहे होंगे। और इन चौदह में से एक प्लेयर ऐसा मिल जाएगा जो कि लास्ट मैच के अंदर काफ़ी अच्छा करके गया है, लेकिन उसका स्कोर, उसका टाइमिंग इतना अच्छा नहीं था, वो पूरा बेकार चल रहा था, लेकिन लास्ट मैच में ही उसका स्कोर अच्छा हुआ है, लेकिन वो इस वाले मैच के अंदर लोगों ने ज़्यादा सेलेक्ट कर लिया है, तो उसके अंदर भी आपको एक प्लेयर मिल जाएगा। टोटल आपके पास बारह प्लेयर हो जाएंगे। बारह में से यार आपको लेने हैं ग्यारह।
ग्यारह प्लेयर आप बहुत ईजिली तरीके से ले सकते हो। तो ये तरीका होता है आपको निकालने का। सबसे पहले आपको ये देखना है कि निकालना प्लेयर को कैसे, आप रिकॉर्ड्स कैसे देखने हैं प्लेयर के। या तो आप Dream11 में आकर किसी भी प्लेयर की प्रोफाइल पिक्चर पे क्लिक कर दो, जैसे प्रोफाइल पिक्चर पे क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पर पता लग जाएगा। लास्ट मैच के अंदर देखिए ये वाला प्लेयर जो है अपना कुशल मेंडिस, जो कि ये पॉइंट देकर गया था तेईस, और यहाँ पर ये ड्रीम टीम के अंदर आया था और उसका सिलेक्शन परसेंटेज कितना था 94 और इसके पॉइंट से तेईस। तो इससे आपको पता लग जाता है। लेकिन ये सिर्फ खाली मैचों का दिखाता है जो लास्ट मैच हुए होंगे जो कि इस सीरीज के हैं। अगर आपको प्रॉपर देखना है कि भाई ये लास्ट मैच के अंदर कैसे गया था, लास्ट पाँच मैचों के अंदर कैसे खेल कर गया था, तो आपको गूगल की सहायता लेनी पड़ेगी या फिर कोई सी भी एक वीडियो देख लेनी है यूट्यूब पर जो कि प्रेडिक्शन वीडियो मिल जाती है जहां पर आपको बताया जाता है। फिर आपको उसी के प्रकार से टीम बनानी होती है। अब आपको Dream11 में ऑप्शन देखिए मिल जाता है कि कहीं यानी कि पूरे विकेट सेक्शन में से, बैटिंग सेक्शन में से, ऑलराउंडर या बॉलिंग में से आप कहीं से भी ज़्यादा प्लेयर पिक कर सकते हो। अब मेरे को ऑलरेडी जब पता है यार बैलेंस पिच है, स्पिन बॉलर को मदद मिलेगी, तो मैं करूँगा क्या। देखिए यहाँ पर 147 का स्कोर है, यानी विकेट यहाँ पर जरूर गिरने, तो मैं स्पिन बॉलर को ज़्यादा लूँगा ना अपने। अब स्पिन बॉलर को पता करने के लिए आपको भाई देखना होगा रिकॉर्ड्स, रिकॉर्ड्स में आपको पता लगेगा स्पिन बॉलर कौन है। बॉलर वो होते हैं जो कि गेंद को इतनी घुमाव तरीके से फेंकते हैं जो कि वो अपनी डायरेक्शन ही चेंज कर देता है, फेंकते कहीं और है, टप्पा खाकर कहीं और जाती है, तो वो होते हैं स्पिन बॉलर, जिससे कि विकेट गिरने के भी चांसेस होते हैं। अगर आप स्पिन बॉलर के डेप्थ में जाओगे तो और भी जानकारी होती है, लेकिन वो मैं आपको नहीं दे रहा हूँ, वरना आप ये सोचोगे यार कि मैं Dream11 ही खेलना छोड़ दूं, क्योंकि Dream11 लाइन बहुत हार्ड है यार, लोग इसे बहुत ईजी समझते हैं। इस तरीके से आप Dream11 में एक टीम बना पाओगे, ठीक है। अब हमें पता है बैलेंस पिच है यहाँ पर, अब ये क्या करना है, अब हमें हर एक टीम में से भाई हर एक जगह से प्लेयर तो हमें लेने हैं, जैसे विकेट सेक्शन, बैटिंग, ऑलराउंडर और बॉलिंग। अब यहाँ पर सबसे पहले मैं लूंगा किसे, अब आपको सबसे पहले प्लेयर का वो देखना है, जैसे कुशल मेंडिस है, विकेट सेक्शन में से कुशल मेंडिस और एस समर विश्वकर्मा है, जिनका रिकॉर्ड काफ़ी अच्छा रहता है। अब यहाँ अब हमें यहाँ पर बैटिंग ऑर्डर का तो पता है नहीं, क्योंकि यहाँ पर देखिए दो घंटे रह गए हैं अभी मैच स्टार्ट होने के अंदर। फिर भी मैं आपको एक एग्जाम्पल के थ्रू यहाँ पर बता रहा हूँ, वीडियो थोड़ी लंबी हो रही होगी तो भाई आप फास्ट स्पीड में देख लेना, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए कुशल मेंडिस और एस समर विश्वकर्मा है। अब यहाँ पर देखिए कुशल मेंडिस पे मैं क्लिक करूंगा तो लास्ट मैच के अंदर इनका जो रिकॉर्ड रहा था तेईस पॉइंट देकर गए थे, लेकिन ड्रीम टीम में ये आए थे। अब यहाँ पर एस समर विश्वकर्मा के अंदर क्लिक करूंगा मैं, जैसे कि इनकी प्रोफाइल पिक्चर पे क्लिक करूंगा तो लास्ट मैच के अंदर देखिए ये बाईस पॉइंट देकर गए थे, मात्र एक पॉइंट्स के अंदर इनका जो है Dream11 में सिलेक्शन नहीं हुआ था। लेकिन इस वाले मैच के अंदर मैं रिस्क लूंगा समर विश्वकर्मा के ऊपर, क्योंकि देखिए समर विश्वकर्मा ऐसा इनकी बैटिंग भी जल्दी आती है, क्योंकि मैं खेलता रहता हूँ मैच, मेरे को ऑलरेडी पता है। लेकिन अगर आपको सेफ साइड जाना है तो आप के मेंडिस को ले सकते हो, लेकिन रिस्क लेना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। आपको ये समझना होता है कि उस वाले मैच के अंदर जिस मैच में आप टीम बना रहे हो उस दिन कौन सा ऐसा बड़ा प्लेयर होगा जो नहीं अच्छा स्कोर करके जाएगा। हर एक मैच ऐसे नहीं होंगे, लेकिन बहुत सारे मैच आपको मिल जाएंगे, क्योंकि के मेंडिस भी भाई बहुत अच्छी फॉर्म में रहते हैं और के मेंडिस भी मैक्सिमम टाइम मैचों के अंदर यहाँ पर रिकॉर्ड करके जाते हैं। तो इस तरीके से आपको बनानी है, ठीक है। तो अभी यहाँ पर मैं एस समर विश्वकर्मा को ले रहा हूँ, जैसे मैंने बोला मेरे को थोड़ा रिस्क लेना है और के मेंडिस का मेरे को उतना अच्छा नहीं लग रहा है कि अच्छे तरीके से खेलेंगे इस वाले मैच के अंदर, ठीक है। फिर जाऊँगा बैटिंग सेक्शन में। अब बैटिंग सेक्शन में जाने के बाद हमें लेने होते हैं यहाँ पर प्लेयर, मिनिमम एक लेना है, मैक्सिमम आप यहाँ पर आठ ले सकते हो। अब यहाँ पर आपको बहुत सारे प्लेयर मिल जाएंगे। अब सारे प्लेयर को आपको क्या देखना है, पहला बैटिंग ऑर्डर पता होना चाहिए और दूसरा आपको पता होना चाहिए कि यहाँ पर देखिए आ रहा है ना पी निशंका है। अब मैं जैसे इनकी पिक्चर पे क्लिक करूंगा तो लास्ट मैच के अंदर इनका देखिए स्कोर कितना था, छः छः पॉइंट देकर गए थे और क्रेडिट क्रेडिट भी यहाँ पर देख लीजिए साढ़े आठ क्रेडिट थे इनके, ठीक है। अब नीचे जाओगे तो यहाँ पर आपको आर वोरल मिल जाएंगे। जैसे इन पर आप क्लिक करोगे तो यहाँ पर लास्ट टाइम देख लीजिए इनके सत्रह पॉइंट थे, ड्रीम टीम में नहीं आए थे। ऐसे ही नीचे जाओगे तो आपको पता लग जाएगा ड्रीम टीम में कौन आया था कौन नहीं आया था। अब यहाँ पर देखिए सी असंका आपको मिल जाएंगे, इस पर मैं जैसे ही क्लिक करता हूँ तो देखिए लास्ट मैच के अंदर ड्रीम टीम में नहीं आते। देखिए पी निशंका हो गया, सी असंका हो गया, ये दोनों प्लेयर बहुत अच्छे हैं और बहुत अच्छी पारी भी खेल कर जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर मैं रिस्क लूँगा तो पी निशंका पे ले लूँगा। आप नीचे जाओगे तो देखिए डी संका मिल जाएगा। मैं देख रहा हूँ कौन सा प्लेयर यहाँ पर जो है आया था ड्रीम टीम में, तो हमें मिल गया हमारा डी संका जो है ड्रीम टीम में यहाँ पर आया था, जिन्होंने 46 पॉइंट दिए थे। तो यहाँ पर आप देख लीजिए लास्ट मैच के अंदर इनका सिलेक्शन परसेंटेज कितना था, 10% का सिलेक्शन परसेंटेज था और ये ड्रीम टीम के अंदर आए थे। अब आप ये सोच लीजिए Dream11 में कितने लाखों लोग, यानी 95 करीब एक आध करोड़ लोग, एक आध करोड़ की टीम बनती है, एक आध करोड़ टीम होती है, उसमें से 10% कितने हो गए, 10% मात्र 5-10 लाख टीमें हो गई जो कि बस इसी प्लेयर को लेकर आए थे। तो आपको ये भी देखना है भाई कम परसेंटेज है पर चांसेस ज़्यादा, क्योंकि विकेट किसी का भी गिर सकता है और विकेट गिरना कैसे वो चीज़ आपको पता लगेगा पिच की बिहेवियर से। पिच का बिहेवियर क्या है, शुरू में किस तरीके से पिच बिहेव करती है कि भाई स्पिन बॉलर को मदद मिल जाती है शुरू में या फिर बीच में स्पिन बॉलर की मदद मिलती है, तो ये आपको पता लगता है जब टीवी पर जो कमेंट्री करते हैं ना, कमेंट्री करते हैं तो वहाँ पर आपको बता देते हैं पिच को छू कर कि पिच किस तरीके से यहाँ पर बिहेव करने वाली है। मैं ये मानता हूँ पिच मैक्सिमम टाइम ऐसा होता है कि पिच अलग बिहेव करती है, पर काफ़ी बार एकदम परफेक्ट जानकारी भी आपको दी जाती है। फिर आपको ऑलराउंडर में आ जाना, ऑलराउंडर में आओगे तो इस वाले मैच के अंदर देखिए टी ट्वेंटी जो भी मैच होते हैं उसके अंदर मैक्सिमम लोग ऑलराउंडर पर फोकस रखते हैं, ठीक है। मैं आपसे ये नहीं बोलूँगा कि आपको नहीं रखना, आपको फोकस रखना है, पर यहाँ पर जो बैटिंग और बॉलर मिले यहाँ पर भी आपको फोकस रखना है। लोग ये सोचते हैं ऑलराउंडर सेक्शन में से कि भाई कि सारे प्लेयर को ऑलराउंडर में से भर लेता हूँ और ऐसे कैप्टन वाइस कैप्टन बना लेता हूँ जो रन भी बना दे और बॉलर भी मतलब बॉलिंग भी कराए और विकेट भी ले ले, जिससे कि दोनों तरफ से मेरे को पॉइंट मिले। लेकिन भाई आजकल ऐसा हो ही नहीं रहा है। आपको ये बात समझना बहुत ज़रूरी है, जो चीज़ आप सोच रहे हो ना वही सेम चीज़ सामने वाले बंदे भी सोच रहे हैं। आपको डिफरेंट टीम यहाँ पर बनानी होती है। अब बॉलिंग में जाओगे, बॉलिंग में आपको देखना होगा, देखिए यहाँ पर कितने प्लेयर, देखिए एम ठिकसाना है, लास्ट मैच के अंदर ये आए थे ड्रीम टीम के अंदर, यस आए थे क्योंकि 68 पॉइंट बनाकर गए थे और इनका जो सिलेक्शन परसेंट था 86 था, ठीक है।
86 नहीं थोड़ी 83 यहाँ पर सिलेक्शन परसेंटेज था और इनका इस बार हो गया देखिए 86। तो आपको किस प्लेयर को लेना है किस प्लेयर को नहीं लेना ये आपको पता लग जाएगा सिर्फ पहले इनके रिकॉर्ड से। अभी मैं आपको बता दूं, एक बेस्ट टीम बनाकर दिखा दूंगा ना अपने अकॉर्डिंग, तो आप ये बोलोगे, और ये वाली टीम आप मेरी ग्रैंड लीग में देख लेना कितना अच्छा स्कोर करके जाएगी। करूँगा आप देखिए मैक्सिमम लोग किसा बना रहे हैं। देखिए लास्ट मैच के अंदर रिकॉर्ड किसका अच्छा था, एस रजा का और डब्ल्यू हसरंगा का। दोनों ने देखिए एस रजा के भी यहाँ पर कैप्टन वाइस कैप्टन की चॉइस कितनी बढ़ गई। सबसे बड़ी लोग गलती यही करते हैं यहाँ पर, ठीक है, कि ऐसे प्लेयर को कैप्टन वाइस कैप्टन बनाने की सोचते हैं जो लास्ट मैच के अंदर चला होता है। लेकिन मैं ऐसा यहाँ पर गलती नहीं करने वाला हूँ। मैं यहाँ पर एस विलियमसन को कैप्टन बनाऊंगा और वाइस कैप्टन यहाँ पर डी चमीरा को बनाने वाला हूँ, क्योंकि यहाँ पर बॉलर्स के अकॉर्डिंग मैंने यहाँ पर बनाया है। अब यहाँ पर मैंने कर दी है सेफ टीम। अब यहाँ पर बैकअप प्लेयर ऐड करने के लिए बोला, मेरी मर्जी है मैं करूँ या नहीं करूँ, क्योंकि मैं उस टाइम जग जाऊँगा, ठीक है। तो ये हमारी टीम कुछ इस तरीके से होती है। अब आप बहुत सारी चीज़ें टॉस के ऊपर डिपेंड कर जाती हैं। जैसा आपने देखा होगा, जब कभी आप देखते होगे टॉस पिच के बारे में जानकारी लेते होगे तो वहाँ पर आपको पता लगता है कि जो भी फर्स्ट इनिंग में खेलता है यानी बैटिंग फर्स्ट करता है उस वाली पिच पर आ, वो हमेशा हारती है। तो ये भी चीज़ें डिपेंड करती हैं। तो पिच के बारे में जब आप जानकारी लोगे तो बहुत सारी चीज़ें आपको यूं ही क्लियर हो जाएंगी। तो भाई यही बोलूँगा, एक परफेक्ट टीम बनाने के लिए ये सारी चीज़ें चाहिए होती हैं। अगर आपको फिर भी कोई कन्फ्यूजन आती है तो भाई कमेंट सेक्शन में बताना, और वीडियो यहाँ तक पसंद आ रही है तो भाई लाइक कर देना है, और मेरे और आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन हो जाना है अगर आप फैंटेसी लाइन में पैसा कमाना चाहते हो और उसी के साथ साथ टीम फ्री में चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन पर लिंक दे दूंगा, जाकर क्लिक कर कर ज्वाइन हो जाना। लिंक काम नहीं करते तो एक दो बार क्लिक कर लेना। अगर आप फैंटेसी लाइन में पैसा कमाना चाहते हो तो Real11 को डाउनलोड कर लेना, बहुत ट्रस्टेड एप्लीकेशन है। मैं इस वाले एप्लीकेशन को चार साल से ज़्यादा से यूज़ कर रहा हूँ, बहुत अच्छी एप्लीकेशन है, इंस्टेंट विड्रॉ दे देती है, आज तक कोई भी प्रॉब्लम नहीं आई है। इस वाले एप्लीकेशन के अंदर आपको बहुत सारे फीचर्स मिल जाते हैं जो Dream11 के अंदर सेम मिल जाते हैं। जैसा कि यहाँ पर आप देख लीजिए क्रिकेट, फुटबॉल, कबड्डी मिल जाता है और उसी के साथ साथ ओपिनियन भी मिल जाता है। किसी भी मैच के अंदर आप येस या नो का आंसर देकर भी पैसे कमा सकते हो, कौन सी टीम जीतेगी कौन सी नहीं आ रही होगी, तो उसके ऊपर आप ट्रेड कर सकते हो। और गेम्स का भी ऑप्शन मिल जाता है जहां पर आपको रियल लूडो, मास्टर लूडो और पॉइंट लूडो मिल जाता है, आप गेम्स भी खेलकर पैसा कमा सकते हो। और यहाँ पर सबसे बेस्ट फीचर जो है जो Dream11 में आपको नहीं दिया जाता, जैसे कि श्रीलंका और जिम्बाब्वे की मैंने आपको टीम बनाकर बताई थी, यहाँ पर आपको ग्रैंड लीग भी दे दी जाती है। और देखिए ओपिनियन का भी ऑप्शन आ गया, इस पर आप क्लिक करोगे तो इसी मैच के रिगार्डिंग सारे यहाँ पर आपको जो है सवाल पूछे जाएंगे, उसका आप जवाब दे सकते हो, ठीक है। और उसी के साथ साथ यहाँ पर आपको एमवीपी का ऑप्शन मिल जाता है, जहाँ पर एक प्लेयर वाली गेम होती है, ना कोई कैप्टन होता है ना कोई वाइस कैप्टन होता है, आपको सिर्फ वाली एक प्लेयर को लेना है और इन चारों प्लेयर के खिलाफ में ज्वाइन करना, जो आपको लगता है इस वाले प्लेयर से ज़्यादा पॉइंट नहीं देकर जाएगा। भाई इस वाले मेथड से आप बहुत अच्छे पैसे कमा लोगे। तो डिस्क्रिप्शन में मैं Real11 की भी लिंक दे दूंगा, एक बार आपको ज़रूर ट्राई करना है। यहाँ पर आपको अट्ठाईस परसेंट जी एस टी भी नहीं देना है और यहाँ पर आपको तीस परसेंट जो आपका टी डी एस जो लगता है वो भी आपको रिटर्न दे दिया जाता है इस वाले एप्लीकेशन के थ्रू। तो बहुत ट्रस्टेड एप्लीकेशन है, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखी है, कोई भी प्रॉब्लम आती है इस वाले एप्लीकेशन में आप मेरे को पर्सनली बताओगे विड्रॉ से रिलेटिव, तो मैं आपकी पूरी help करा दूंगा। तो दोस्तों यही थी वीडियो, पसंद आई होगी तो लाइक कर देना, और Real11 की फ्री टीम मैं आपको अपने टेलीग्राम चैनल पर देता हूं, तो ज़रूर यहां पर प्यार दिखाएं और वीडियो को लाइक करें अगर आपको मेरी जानकारी अच्छी लगी है।
और नेक्स्ट वाली वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि टी ट्वेंटी मैचों के अंदर ऐसे कौन से मैच होते हैं जहां पर आपको रिस्क कम मिलता है, यानी कि ग्रैंड लीग जीतने के ज़्यादा चांसेस होते हैं, और ऐसे कौन से मैच होते हैं जहां पर ग्रैंड लीग जीतने के कम चांसेस होते हैं। तो आपको ऐसे मैचों को खेलना है जिस मैचों में चांस ज़्यादा होते हैं, जहां पर आपको जो है कम दिमाग लगाकर बहुत बेहतर टीम बन जाती है। तो दोस्तों बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।